Welcome to guys my new video. तो फाइनली गाइस आज मेरे पास vivo का Y12 फ़ोन आया हुआ है, जिसमें प्रॉब्लम है, इसका है डिस्प्ले ख़राब। तो गाइस इसका डिस्प्ले करना है रिप्लेसमेंट। तो इसे गाइस पहले फटाफट ओपन कर लेते हैं। इसे ओपन करना गाइस काफ़ी आसान है। यहाँ पे जो है हल्का सा प्रेस करना है और हमारा जो पीछे का बैक पैनल है वो ओपन हो जाता है। और यहाँ पे जो गाइस थोड़ा सा आराम से पैनल को निकालना पड़ता है क्योंकि पीछे फिंगर लगा होता है। फिंगर का जो स्ट्रिप होता है उसको जो है एक स्क्रू खोलना पड़ता है, तभी जाके ये ओपन होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, पहले जो है मैं इस फिंगर को ओपन कर लेता हूँ और ओपन करके गाइस पूरा डिस्प्ले को बाहर निकालता हूँ। तो यहाँ पे जो है गाइस हमारा ये बैक पैनल बाहर निकल चुका है। अभी जो है यहाँ पे पहले ये सारे स्क्रू को ओपन कर लेते हैं। यहाँ से गाइस इस पत्रे को ओपन कर लेते हैं और ओपन करके गाइस जो है पहले सारे स्ट्रिप को रिमूव कर देते हैं और रिमूव करके गाइस हमें डिस्प्ले को बाहर निकालना है। तो यहाँ पे जो है गाइस बैटरी का फिक्सिंग करने के लिए जो है काफ़ी सपोर्ट लगता है। तो बस यहाँ से इसे ग्रीन वाला पकड़ के प्रेस करना है ऊपर की तरफ और हमारी जो बैटरी है वो बाहर निकल जाएगी। और जो है इस थैली को इस तरह निकाल लेना है और जो है हमारे कॉम्बो को स्ट्रिप को भी बाहर निकाल लेना है। तो गाइस बस ये देख सकते हो ये डिस्प्ले पूरी तरह से ओपन है। तो यहाँ पे हल्का सा ब्लेड से जो है स्क्रैच करना है हल्का सा और जो है गाइस हमारा जो डिस्प्ले है ये पूरी तरह से बाहर आ जाएगा। तो देख सकते हैं गाइस ये जो है डिस्प्ले किस तरह निकलता है। ये एकदम सिंपल है गाइस, एकदम आराम से निकल गया क्योंकि ये गाइस डिस्प्ले फूट चुका है और ये डिस्प्ले में कुछ आ नहीं रहा है। तो इसके जगह गाइस हम जो है एक नया डिस्प्ले को बैठाएंगे। पहले जो है गाइस यहाँ से जो है स्पीकर वाली जाली निकाल लेते हैं क्योंकि गाइस स्पीकर वाली जाली तो वापस से फिर से लगाना है हमें। तो गाइस ये मार्केट से मैंने नया कॉम्बो लेकर आया हूँ।
ये काफ़ी फ्रेश है। और गाइस इसे जो है हम फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पे गाइस थोड़ा सा इशू हो गया है, इसका जो टेप है ये प्रॉपर लगा नहीं है। गाइस यहाँ पे थोड़ा सा इशू हो गया है, टेप प्रॉपर लगा नहीं है। तो गाइस इसे टेप को प्रॉपर लगा लेते हैं, नहीं तो गाइस हमारा लाइट का जो स्ट्रिप है वो ग्राउंड से अटैच हो जाएगा। तो गाइस कभी भी मार्केट का जो डिस्प्ले है उसे काफ़ी अच्छी तरह से चेक करना पड़ता है, क्योंकि गाइस उस डिस्प्ले में कुछ भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो कभी भी गाइस अगर आप लोग DisplayReplacement करते हो तो उसे पहले लगा के काफ़ी अच्छी तरह से चेक करना पड़ता है। तो गाइस यहाँ पे जो है मैं इस स्ट्रिप को बैठा लेता हूँ और बैठा के गाइस इस डिस्प्ले को पूरी तरह से चेक कर लेता हूँ, क्योंकि गाइस इसका जो है गारंटी वारंटी वगैरह कुछ आता नहीं है। तो इसे काफ़ी सावधानी से जो है हमें चेक करना पड़ता है, क्योंकि ये कभी-कभी बैठाने में ही गाइस टूट जाता है, तो जिसके कारण गाइस हमारा नुकसान हो जाता है। तो इसे जो है काफ़ी स्मूथ हाथ से फिटिंग करना पड़ता है और फिटिंग करके गाइस इसे पूरी तरह से चेक कर लो, अपने हिसाब से आप लोग को चेक करना है। तो गाइस यहाँ पे जो है मैं इसे बैठा दिया हूँ और इसे जो है गाइस मैं टेस्टिंग के लिए चेक करता हूँ पहले पूरी तरह से। और ये गाइस फ़ोन ऑन हो चुका है, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा। तो गाइस ये फ़ोन ओपन हो चुका है। अभी गाइस जो है इस कॉम्बो को पूरी अच्छी तरह से चेक कर लेते हैं, क्योंकि गाइस इसमें कुछ भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो अभी गाइस ये रिप्लेसमेंट हो जाएगा, क्योंकि गाइस इसमें जो है गम लगाने के बाद ये कॉम्बो रिप्लेसमेंट नहीं होगा। तो यहाँ पे गाइस अपने हिसाब से पूरे डिस्प्ले को चेक कर लेना है। आप अपने हिसाब से चेक कर लो, मैं अपने हिसाब से इसे चेक कर रहा हूँ और आप लोग को दिखा देता हूँ मैं किस तरह चेक करता हूँ। इसके सारे की वगैरह को चेक कर लूँगा। तो यहाँ पे जो है गाइस मैं पूरी तरह से इसे चेक कर लेता हूँ, क्योंकि ये vivo का फ़ोन है तो ये ऐप से लाइट से यहाँ से इस तरह नहीं चेक हो पाएगा। तो यहाँ पे जो है गाइस अपने हिसाब से आपको चेक करना है। यहाँ पे ये पूरी तरह से वर्क कर रहा है, लेकिन गाइस मैं भी जो है इसे आगे भी चेक करता हूँ, क्योंकि ऑलमोस्ट फ़ोन में जो है डिस्प्ले लाइट से डिस्प्ले पे जो है कम ज़्यादा होता है, लेकिन vivo के काफ़ी फ़ोन में नहीं होता है।
तो यहाँ पे जो है गाइस मैं कीबोर्ड को भी अच्छी तरह से चेक कर लेता हूँ। कभी कभी गाइस कोई और बटन प्रेस करो तो कोई और बटन प्रेस होता है। तो यहाँ तक गाइस इस कॉम्बो को हम रिप्लेसमेंट कर सकते हैं अगर ये ऑटोमेटिक काम कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो। और इसे गाइस जो है फिटिंग करने के बाद इसे रिप्लेसमेंट नहीं करते हैं क्योंकि इसमें गम लग जाता है, जिसके कारण शॉप वाले को लगता है कि ये डिस्प्ले काफ़ी पुराना है, बैठाया गया है। तो यहाँ पे जो है गाइस अपने हिसाब से पूरी तरह से चेक कर लेना है और चेक करके गाइस आपको फिटिंग करना है। तो यहाँ पे ये जो डिस्प्ले है सारे की वगैरह इसमें काम कर रहा है। तो गाइस ये ऐप से भी नहीं चेक होता है क्योंकि ऐप से भी गाइस पूरे डिस्प्ले चेक होता है, लेकिन ये वाई बारह में वैसा सिस्टम नहीं है। तो यहाँ पे गाइस अपने हिसाब से चेक करना है, मैंने अपने हिसाब से चेक कर लिया है और ये डिस्प्ले काफ़ी परफेक्ट है, इसमें कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। तो गाइस अभी मैं जो है ये डिस्प्ले को बाहर निकाल लेता हूँ और बाहर निकाल के गाइस इसमें जो है चारों तरफ गम लगा के फिटिंग करूँगा और फिटिंग करके गाइस आप लोग को दिखाता हूँ कि मैं ये डिस्प्ले को किस तरह फिटिंग करता हूँ। तो गाइस ये डिस्प्ले मेरा पूरी तरह से ओके है, इसमें कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे जो है गाइस मैं पहले बैटरी को अच्छी तरह से लगा लेता हूँ और जो है डिस्प्ले की चारों तरफ अच्छी तरह से क्लीन करना होगा। क्लीन करने से क्या होता है गाइस, डिस्प्ले पूरी तरह से अच्छी तरह से बैठ जाता है। तो यहाँ पे जो गाइस पहले का पुराना गम वगैरह लगा है, इसे काफ़ी अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं। इसे क्लीन करना भी काफ़ी आसान है, बस आप हल्का सा जो है कोई टूजर से वहाँ पे रगड़ना है और जो ये पुराना गम है ये ऑटोमेटिक बाहर निकल जाता है। तो आप लोग देख सकते हो गाइस मैं इसे किस तरह निकाल रहा हूँ। और ये गाइस मैं पूरी तरह से इसका निकाल लेता हूँ और निकाल के गाइस यहाँ पे गम लगाऊंगा और गम लगा के गाइस इसे पूरी तरह से अच्छी तरह से बैठाऊंगा। और गाइस कभी भी अगर आप लोग डिस्प्ले चेंज करते हो तो इसके चारों तरफ जो है गाइस काफ़ी अच्छी से आपको सफ़ा करना पड़ेगा, नहीं तो गाइस इसका जो डिस्प्ले है वो पूरी तरह से बैठेगा नहीं। तो गाइस इस जाली को जो है बैठाना बहुत ज़रूरी होता है। तो गाइस इसे पहले मैं बैठा लेता हूँ, क्योंकि गाइस अगर आप लोग जाली नहीं लगाते हो तो वहाँ से डस्ट जाएगा गाइस और हमारा कैमरा जो है वो पूरी तरह से अच्छी तरह से क्लीन नहीं रहेगा।
कभी भी गाइस अगर आप लोग डिस्प्ले रिप्लेसमेंट करते हो तो जो है गाइस उसकी जाली जो है उसे हंड्रेड परसेंट बैठाए। तो गाइस इसमें मैं ये वाला गम यूज करता हूँ जो ब्लैक कलर का होता है। तो इसे डिस्प्ले की फ्रेम पे चारों तरफ आपको लगाना है, आप अपने हिसाब से लगाओ, क्योंकि गाइस कभी भी ज़्यादा गम लगने के कारण डिस्प्ले कांपने लगता है। तो यहाँ पे गाइस ये गलती कभी ना करें, आप अपने हिसाब से जो है गम इसे यूज करें, क्योंकि कभी-कभी गाइस जो है कोई कोई ज़्यादा गम लगाने से उसका डिस्प्ले जो है कांपने लगता है, क्योंकि डिस्प्ले के अंदर गम जाएगा तो वो शॉर्टिंग क्रिएट करता है। तो यहाँ पे गाइस जो है मैं चारों तरफ इसमें गम लगा चुका हूँ। अभी जो है गाइस इसका डिस्प्ले को इस फ्रेम में बैठा लेता हूँ। और गाइस काफ़ी आसान होता है इसे बैठाना, बस हल्के हाथ से जो है नीचे की तरफ आपको पहले बैठाना है, क्योंकि नीचे की तरफ हमारा स्ट्रिप होता है। अगर डिस्प्ले नीचे की तरफ परफेक्ट बैठ गया है तो ऊपर ऊपर की तरफ हंड्रेड परसेंट अच्छी तरह से बैठ जाएगा। तो यहाँ पे जो है गाइस थोड़ी सी जाली की दिक्कत हो गई है, जाली प्रॉपर बैठी नहीं है, इसे मैं अच्छी तरह से पहले बैठा लेता हूँ। तो ये गाइस बैठ चुका है। अभी जो है गाइस में थोड़ा सा दिक्कत दे रहा है क्योंकि जाली नीचे की तरफ चली गई है, तभी ये परफेक्ट बैठ चुका है। अभी जो है गाइस मैं इस स्ट्रिप को अच्छी तरह से जो है बैठा लेता हूँ, क्योंकि अभी ये फाइनल है, इसके बाद गाइस इसे निकालना नहीं है। तो वापस से जो है गाइस डिस्प्ले की जो थैली है उसे लगा देता हूँ, क्योंकि ये थैली जो है गाइस काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, जो हमारे बैटरी को काफ़ी अच्छी तरह से पकड़ के रखता है। तो यहाँ पे जो है गाइस मैं इससे बैटरी को अच्छी तरह से बैठा लेता हूँ। और इसे जो है गाइस कभी भी डिस्प्ले आप लोग रिप्लेसमेंट करें तो बैटरी को अच्छी तरह से बैठाए, क्योंकि बैटरी अच्छी तरह से नहीं बैठेगी तो थोड़ा सा भी mobile पे लोड पड़ेगा तो हमारा जो स्ट्रिप है वो बाहर फेंक देगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस ये पूरी अच्छी तरह से बैठ चुका है। तो अभी जो है गाइस मैं इसे फिटिंग कर लेता हूँ, इसके जो पत्रे हैं उसे लगा देता हूँ। और यहाँ पे जो गाइस काफ़ी सावधानी से लगाना पड़ता है। इसमें जो है कभी भी गाइस जो स्क्रू पुराने लगे होते हैं उसी को ही टाइट करें, क्योंकि नया आपको टाइट करने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी नया स्क्रू टाइट करने से जो है वो बड़ा होता है और हमारे डिस्प्ले में जाके टाइट हो जाता है। तो यहाँ पे जो है गाइस मैं थोड़ा सा टेप लगा देता हूँ, क्योंकि इसके गम ख़त्म हो चुके हैं बैटरी के थैली के। तो यहाँ पे जो है गाइस हम पूरी अच्छी तरह से जो है बैठा लिए हैं। अभी जो है इसका पीछे का बैक पैनल भी बैठा लेते हैं।
तो गाइस कभी भी आप लोग जो है डिस्प्ले बैठाते हो तो काफ़ी सावधानी से बैठाए, जल्दीबाजी ना करें, क्योंकि जल्दीबाजी करने से गाइस अपना ही नुकसान होता है। तो देख सकते हैं गाइस ये पूरी तरह से बैठ चुका है। और अभी जो है गाइस मैं इस डिस्प्ले में रबड़ यूज नहीं करूँगा, क्योंकि रबड़ यूज करने से गाइस जो है काफ़ी दिक्कत होती है। तो यहाँ पे डिस्प्ले का जो गम है गाइस थोड़ा बाहर निकल गया है, उसको हल्के हाथ से प्रेस कर देना है, रगड़ देना है, वो जो गम बाहर निकलता है वो निकल जाएगा। तो यहाँ पे जो है गाइस पहले मैं टेप यूज करता हूँ, तो यहाँ पे चारों तरफ टेप अच्छी तरह से लगा लेता हूँ। कभी भी गाइस आप लोग भी DisplayReplacement करो तो वहाँ पे रबड़ ना यूज करें। टेप यूज करने से क्या रहता है गाइस, जो डिस्प्ले है हमारा प्रॉपर अच्छी तरह से बैठ जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस मैंने चारों तरफ टेप लगा दिया हूँ और ये जो डिस्प्ले है हमारा पूरी तरह से वर्क कर रहा है। और गाइस ये जो है पूरी तरह से एकदम कंपनी के सरीका बैठा है, यहाँ पे कोई गैप वगैरह नहीं है। तो गाइस इस तरह लगता है डिस्प्ले। मिलते हैं किसी नेक्स्ट।